हेलो एवरीवन, वेलकम है आपका DK stitching tips में। कैसे हैं आप? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिए। तो आज की वीडियो में शेयर करूंगी जो हमारी कुर्ती होती है, अगर हमारी कुर्ती में कान है पहले से तो उसकी कान को निकाल कर उसकी कटिंग कैसे करेंगे, ठीक है। तो ये देखिए, ये इस तरीके का सूट है मेरे पास। ये देखिए इसका फ्रंट पार्ट है, ये देखिए जैसे आप देख रहे हैं ये इसका फ्रंट पार्ट है, ठीक है, इस तरह से। और प्रिंटेड कुर्ती है ये, इसमें थोड़ा सा कढ़ाई का काम है और ये सलवार का फैब्रिक है इसमें। तो ये देखिए यहाँ से ये ज्वाइंट है, तो इसको हम अलग कर लेंगे, कुर्ती के कपड़े को अलग कर लेंगे सलवार के कपड़े से, ठीक है। तो और ये बैक पार्ट है इसका, ये देखिए इस तरीके का प्रिंट है इसमें और ये फ्रंट पार्ट है, ठीक है। और देखिए इसकी जो स्लीव्स हैं वो साइड में दी गई है, ये देखिए इस तरह से, ठीक है। यहाँ से ये साइड में इसकी स्लीव्स दी गई हैं। जो बैक और फ्रंट हमारा जो पार्ट है कुर्ती के वो एक साइड में है और स्लीव्स के लिए कपड़ा दिया गया है वो एक साइड में है, ठीक है। तो अब हम सबसे पहले इसको यहाँ से अलग कर लेते हैं और कपड़े को फोल्ड कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने फ्रंट पार्ट है जो कुर्ती का, उसको ये देखिए जो यहाँ पर प्रिंट दिया हुआ है कुर्ती के लिए अलग से, तो वहाँ तक मैंने कपड़े को फोल्ड कर लिया है और साइड में जो स्लीव्स का कपड़ा है उसको अलग से निकाल दिया है, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने इसको फोल्ड कर लिया है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए इस कपड़े में इस तरीके से ये कान है, ठीक है। ये देखिए, तो इस कान को हमने नीचे की साइड निकाल देना है, ये इस तरह से देखिए, जैसे एक डेढ़ इंच के आसपास ये इस पल्ले में कान है, ठीक है, यानी कि फ्रंट पार्ट है हमारा। तो अगर ये देखिए इसको हम इस तरीके से ऐसे मिलाते हुए और कपड़े को फोल्ड करेंगे, ये देखिए इस तरह से, ठीक है। नीचे की साइड जो किनारी है यानी कि जो बॉर्डर है उसको मिलाते हुए हमने अगर कपड़े को इस तरीके से फोल्ड कर लिया तो हम तो इस तरह से क्या होगा, जो हमारी कुर्ती है वो टेढ़ी जाएगी, यानी कि एक साइड घूमने लगेगी, ठीक है हमारी कुर्ती। तो इस तरीके से हमने कपड़े को फोल्ड नहीं करना है। अब हम कुर्ती की लेंथ ले लेंगे, ये देखिए, तो लेंथ हम यहाँ से लेंगे जिस साइड से हमारा कुर्ती का घेरा है उस साइड से, ठीक है। यानी कि जो हमारी कुर्ती है वो इसमें फोल्डिंग के लिए हमने कपड़ा नहीं लेना है, तो इस साइड से हमने लेंथ लेनी है। तो लेंथ मैं यहाँ पर साढ़े अड़तीस इंच कुर्ती की रेडी रखूँगी, तो यहाँ पर मैं मार्क लगाऊंगी साढ़े उनतालीस इंच पर, ठीक है। एक इंच एक्स्ट्रा लूँगी क्योंकि आधा इंच हमारा शोल्डर में जाएगा सिलाई में और आधा इंच हमारा जो प्लेट हम इसमें डालने वाले हैं कुर्ती में प्लेट में जाएगा, ठीक है। तो एक इंच मैंने एक्स्ट्रा ले लिया है और मार्क लगा लिया है। अब हमने हिप साइज के अकॉर्डिंग हमने यहाँ पर कपड़ा निकाल लेना है। तो, तो हिप साइज हमारा यहाँ है चौबीस इंच, चौबीस इंच हमारा हाफ़ है, यानी कि राउंड में हमारा ये हो जाएगा फोर्टी एट इंच, ठीक है। तो उसका हाफ हमारा ट्वेंटी एट इंच है और इसमें हमने मार्जिन ऐड कर लेना है, डेढ़ या दो इंच आप जितना लेना चाहें आप उतना ले सकते हैं, ठीक है। तो ये देखिए इस तरीके से ये मैंने साढ़े तेरह इंच पर मैंने ये मार्क लगा लिया है, ठीक है। आप अपने मेजरमेंट के अकॉर्डिंग ये इस तरीके से कपड़ा निकाल लीजिएगा और इसकी कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए, और इस तरीके से अगर हम कान निकाल कर कपड़े में फिर कपड़े की कटिंग करते हैं तो उसमें बिल्कुल भी टेढ़ापन नहीं आता है, ठीक है। ये देखिए इतना, ये देखिए इतनी कान है इसमें, इस कपड़े में, ये देखिए इस तरह से। अगर हम इस कपड़े को इसी तरीके से कान की तरफ से इसको किनारे को किनारे से मिलाते हुए अगर हम इस कपड़े को फोल्ड करके और कटिंग कर लेंगे तो जो कुर्ती हमारी बनेगी वो बिल्कुल फिनिशिंग से नहीं बनेगी, इसमें टेढ़ापन आएगा। ये देखिए जैसे आप देख रहे हैं, ये देखिए इसमें दिख रहा है आराम से, जैसे हम सीधा करेंगे कुर्ती को, ये देखिए यहाँ तक ये सीधा है और यहाँ से ये टेढ़ा है, ठीक है। तो इसको हमने पहले ही देख लेना है और फिर कपड़े को बिछाकर इसकी कटिंग करनी है। अब हम क्या करेंगे, बैक जो पार्ट है उसको हम बिछा लेंगे इसी तरीके से जिस तरीके से हमने फ्रंट पार्ट को फोल्ड किया था। ये देखिए जहाँ तक हमारी स्लीव्स का कपड़ा दिया गया है वहाँ तक इस तरीके से फोल्ड करना है। और जो इसमें जो फ्लावर दिए हुए हैं ये हमने देखना है, जो प्रिंट है प्रिंट को जिस साइड हमारी फ्रंट पल्ले का प्रिंट है उसी साइड से हमने बैक पल्ले के प्रिंट को रखना है, ठीक है। और इसको यहाँ से निकाल लेंगे, यानी कि कटिंग कर देंगे इसको जहाँ से हमने फ्रंट पार्ट की कटिंग की थी। और ये देखिए दोनों पार्ट हमने निकाल लिए हैं। अब हम इसकी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग मार्किंग करेंगे। और फ्रेंड्स ये कुर्ती मैं जो बनाऊंगी ये इसमें हाफ कॉलर में लगाने वाली हूँ, तो इसमें हमने तीरा कितना लेना है वो देखिएगा। देखिए नॉर्मल हम कुर्ती बनाते हैं उसमें ये जो मेजरमेंट के अकॉर्डिंग में साढ़े छः इंच इसमें लेना था, लेकिन इसमें हाफ कॉलर मैंने लगानी है तो इसमें मैंने हाफ इंच बढ़ा दिया है। तो यहाँ पर मैंने सात इंच पर मार्क लगा लिया है, ठीक है। ये क्योंकि पीछे की साइड से अगर हम इसमें खिंचाव आएगा, अगर हम इसको शोल्डर को नहीं बढ़ाएंगे तो इसमें कॉलर लगाएंगे तो इसमें हमने यानी कि शोल्डर को बढ़ाना होता है। अब देखिए आर्म होल के लिए मैं यहाँ पर मार्क लगा रही हूँ, आधा इंच मैंने डाउन किया पहले, उसके बाद मैंने आर्म होल के लिए मार्क लगाया है, ये साढ़े सात इंच पर लगाया है। और यहाँ पर ये देखिए जो हम गोलाई देंगे आर्म होल को, वो फ्रंट के लिए मैंने एक इंच लगाया है और बैक के लिए यहाँ पर दो इंच पर लगानी है हमने, ठीक है। नॉर्मल जो हम डीप नेक होता है उसमें डेढ़ इंच पर हम गोलाई देते हैं, लेकिन जो कॉलर वाली कुर्ती होती है उसमें दो इंच पर हमने इसकी गोलाई डालनी है बैक आर्म होल की, ठीक है। इसके बाद हम कमर के लिए मार्क लगाएंगे, कमर के लिए सात इंच पर मार्क लगाएंगे और हिप के लिए मैंने यहाँ पर लगाया है साढ़े चौदह इंच पर, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं।
उसके बाद हम यहाँ पर प्लेट की मार्किंग करेंगे, प्लेट वाली कुर्ती बनाएँगे। तो प्लेट के लिए यहाँ पर मैंने 12 इंच पर मार्क लगाया है। प्लेट के लिए भी मार्किंग हमारी चेस्ट के अकॉर्डिंग होती है। अगर हैवी चेस्ट है तो उसके लिए हमारी जो लेंथ है प्लेट की वो बढ़ जाएगी, ठीक है। और जो ये हमारी प्लेट की जो लेंथ होती है वो सात इंच होती है। अगर हमारा हैवी साइज़ में कुर्ती है तो उसकी हम लेंथ को घटा सकते हैं, छः इंच कर सकते हैं, ठीक है। अब साइड वाली प्लेट हम डाल लेंगे और एक हम जो आर्म होल पे जो प्लेट जाएगी उसके लिए मार्क करेंगे। तो ये देखिए जो तीनों प्लेट होंगी उनका गैप हमारा दो दो इंच होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। तो ये देखिए एक हमारी ये इधर चली जाएगी कमर के साइड प्लेट और एक हमारी आर्म होल पे चली जाएगी। देखिए इस तरीके से जो आर्म होल का कॉर्नर है उस साइड हमारी प्लेट जाएगी और जो साइड वाली है वो कमर की, ये देखिए कमर से मिलाते हुए हमने प्लेट को डाल देना है, ठीक है। अब हम इसमें फिटिंग की मार्किंग करेंगे। फिटिंग की मार्किंग के लिए देखिए चेस्ट हमारी यहाँ पर है 21 इंच, तो यहाँ पर इसका हाफ हो गया साढ़े दस इंच, ठीक है। हाफ था 21 इंच, तो 21 इंच का हाफ हमने कर दिया साढ़े दस इंच। अब हम यहाँ पर कमर लेंगे, कमर भी हमारी हाफ है 18 इंच, तो इसका हाफ हो गया 9 इंच। अब इसमें हम क्या करेंगे, हाफ इंच हमने यहाँ पर एक्स्ट्रा लेना है, ठीक है। एक्स्ट्रा क्यों लेना है, एक्स्ट्रा इसलिए लेना है क्योंकि इसमें प्लेट वाली हमारी जो कुर्ती है तो इसमें प्लेट में हमारा हाफ हाफ इंच जाएगा, तो इसलिए हमने एक्स्ट्रा हाफ इंच लेना है। और हिप साइज है वहाँ पर हमने एक्स्ट्रा नहीं लेना है, ठीक है, क्योंकि हिप साइज तक हमारी प्लेट नहीं आती है, तो हिप हमने उतना ही रखना है जितना हम नॉर्मल कुर्ती में फिटिंग की मार्किंग करते हैं उतना ही कमर पे और चेस्ट पे हमने एक्स्ट्रा लेना है। और ये मार्जिन के लिए हम मार्क लगा लेंगे, ठीक है। तो मार्किंग हमारी हो गई है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए कटिंग कर लिया है मैंने। अब हम जो फ्रंट हमारा आर्म होल है उसकी कटिंग कर देते हैं। ये देखिए ये इसमें जो फ्रंट आर्म होल है उसकी छटाई थोड़ी ज़्यादा होती है और बैक में कम होती है, तो ये हमने ध्यान रखना है। अब हमने बैक पार्ट पर ये देखिए प्लेट की मार्किंग करनी है और जो हम नेक इसमें कटिंग नहीं करेंगे क्योंकि कॉलर वाली कुर्ती है, तो इसमें हम क्या करेंगे, हाफ या एक इंच हम इसमें जो नेक हम इसमें कॉलर लगाएँगे उसको यहाँ से डाउन करेंगे। ये देखिए यहाँ से इस तरीके से, ये इस तरीके से डाउन करने से जो हमारी कॉलर हम इसमें लगाएँगे वो गर्दन पर नहीं चिपकेगी, ठीक है। अब यहाँ पर प्लेट की मार्किंग कर लेंगे, जो फ्रंट में हमने की थी उसी मेजरमेंट से हम बैक में कर लेंगे, ठीक है। ये देखिए मार्किंग हमने कर ली है प्लेट की। और फ्रेंड्स दूसरी साइड भी हम मार्किंग अगर इसमें लेकर आना चाहते हैं तो कपड़े को फोल्ड कर लेंगे अंदर की साइड और दूसरी साइड पर आ जाएँगे। ये मैंने आपको समझाने के लिए इस तरीके से किया है। और अब हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। स्लीव्स के लिए देखिए ये कपड़ा है, इसको भी ये देखिए अलग कर लेते हैं, जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको यहाँ से। तो ये देखिए एक्स्ट्रा जो कपड़ा है उसको हम कटिंग कर देंगे।
अब देखिए यहाँ से स्लीव्स बनाएँगे। इसमें जो ये देखिए प्रिंट आप देख रहे हैं छोटा छोटा जो, ये एक साइड पर दिया हुआ है, ठीक है, जो कि हमारा स्लीव्स की बॉटम पार्ट पर आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमने कपड़े को फोल्ड करना है। ये दोनों स्लीव्स के लिए हमने कपड़ा ले लिया है। अब हम इसमें स्लीव्स की लेंथ लेंगे। लेंथ हम ये देखिए यहाँ से लेंगे, जो हमारा ये देखिए आप देख रहे हैं बॉर्डर बना हुआ है, यहाँ से हमने लेंथ लेनी है। जो प्लेन कपड़ा है वो हमारा फोल्डिंग के लिए है। तो यहाँ पर स्लीव्स की लेंथ हमने साढ़े उन्नीस इंच रेडी रखनी है। तो यहाँ पर दो इंच मैं एक्स्ट्रा ले रही हूँ, नहीं सॉरी, यहाँ पर बस मार्जिन एक्स्ट्रा लेना है, यानी कि जो हमारा स्लीव्स में स्टिचिंग में जाएगा, हाफ इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है इसमें, क्योंकि फोल्डिंग के लिए कपड़ा हमारा इसमें दिया गया है, ठीक है। अब जो किनारी है साइड में, किनारी को भी हमने कटिंग कर देना है। अगर हमारे कपड़े में किनारी रहेगी तो हमारे सूट में फिनिशिंग नहीं आएगी। किनारी को हमेशा हमने कटिंग कर देना है, कपड़े से निकाल देना है, ठीक है। अब यहाँ पर साइड में देखिए जो कुर्ती की प्रिंटेड जो कपड़ा था वो इसमें स्लीव्स में बचा हुआ था, तो उसको भी हम अलग कर देंगे, ठीक है, क्योंकि स्लीव्स में ये अच्छा नहीं लगेगा। तो दोनों साइड से हमने कपड़े को अलग कर दिया है। अब ये देखिए फोर फोल्ड इस तरीके से फोल्ड कर लेना है और जो ये फैब्रिक है ये देखिए इसको भी हम फोर फोल्ड कर लेंगे, ये इस तरह से, ठीक है। अब किनारी वाली साइड को हम बाहर की साइड रख लेंगे, क्योंकि किनारी को हमने वैसे भी निकालना है। और ये देखिए इस तरीके से कपड़े को स्लीव्स के साथ में रख लेंगे। ये देखिए इस साइड किनारी है और जो हमने एक्स्ट्रा कपड़ा निकाला था उस साइड से वो भी निकल जाएगा, ठीक है। अब हम यहाँ पर स्लीव्स की ये देखिए मोहरी पर मार्क लगाएँगे। स्लीव्स की मोहरी यहाँ पर पाँच इंच मैंने रेडी रखनी है, तो यहाँ पर मैंने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा ले लिया है। और आर्म होल के लिए यहाँ मार्क लगा लेंगे। आर्म होल यहाँ पर रेडी नौ इंच है, तो यहाँ पर भी मैंने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा ले लिया है। और ये देखिए मार्जिन इसी में मैंने ले लिया है। तो स्लीव्स पे जो मार्क लगाया था और आर्म होल पे उसको मिला देंगे। अब यहाँ से तीन इंच पर मार्क लगाएँगे देखिए गोलाई के लिए, और यहाँ से हम इसमें गोलाई की सेप दे देंगे स्लीव्स को, ये देखिए इस तरह से, ठीक है। अब हमने जो मार्किंग की है उसी के ऊपर हम कटिंग कर देंगे। और फ्रेंड्स प्लीज़ रिक्वेस्ट करती हूँ मैं आपसे, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और फ्रेंड्स बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो ये देखिए मार्किंग मैंने कर ली है। अब यहाँ से देखिए जो फोल्डेड है उसको हम कटिंग कर लेंगे, ये देखिए इस तरह से। और यहाँ पर ये ज्वाइंट आएगा इस तरीके के सूट में, स्लीव्स में ज्वाइंट आता ही आता है। तो चलिए फ्रेंड्स मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में इसी तरीके की नई वीडियो के साथ। Thank you, bye bye, take care.